कवासा की निंजा S2 228 होर्सपावर रिलीस करती है और कवासा की निंजा S2R 326 होर्सपावर लेकिन कभी आपने एक ऐसी हायाबुसा के बारे में सुना है जो S2R को भी पावर के मामले में पीछे छोड़ दे हाँ जी 370 होर्सपावर वाली सूपर भूसा की बात करने वाले है आज हम इस वीडियो में और आपका एक बार फिर से स्वागत है आटो फिक्षन यूटूब चैनल में बात है 1999 की जब सुजुकी ने जपान की जमीन से एक पैरेग्रीन फैलकन की उडान भरी हांजी हायाबुसा और उस वक्त ये लॉंच होते के साथ ही इसको वर्ल्ड फास करा बैटर हैंडलिंग के साथ हायाबुसा की जनरेशन टू 195 भी प्रड्यूस करती थी उसके 13 साल बात लास्ट ये 2021 में हायाबुसा की जनरेशन 3 आई जो की वाकई में एक ग्रेट बाइक जनरेशन है हायाबुसा की बट लोगों को इससे और जादा पावर्फल होने की उम मांक है इतना बड़ा नाम है कि वो भी 200 होस्पावर के मांक को ब्रीच करे यानि उसको पार कर दे इसलिए पिचर में आती है TTS परफॉर्फॉर्मेंस TTS परफॉर्मेंस UK बेस्ट मोटरसाइकल परफॉर्मेंस कम्पनी है जो 1999 से ही हायाबुसा के मोडल्स पर काम करते आये हैं और TTS परफॉर्मेंस को आप सूपर चार्जर स्पेस लिष्ट भी कह सकते हो क्योंकि इन्होंने बहुत सारी बाइक्स मोडल को सूपर चार्जड कर है Honda CBR 1000 RR से लेकर सूपर चार्ज हारले डैविट्शन तक TTS परफॉर्मेंस चाती थी कि हायाबुसा बने वर्ल्ड फास्टेस प्रोडक्शन बाइक और अगर सुजुकी यह नहीं कर सकती तो चलो फिर हम करते हैं उसी से यह सब स्टार्ट हुआ एक ऐसी हायाबुसा का सप एक अपनी इस हाइबुसा पर और जैसे कि मैंने बताया कि जब से ही haben एक लाइंटि 9 Guzに हुई है तब एक हार्सपावर के मांको क्रॉस नहीं कना था बत अब ऐसा हो गया है हायाबुसा के अंदर आपको 330 허ष पावर मिलती है सूपर चार्जर की मतद से तो फिर कोशन आता है कि ये कड़ा कैसे गया TTS Performance ने अपनी 40th anniversary पर इस सूपर बूसा को लॉंच करा जिसमें रोटरेक C3094 सूपर चार्जर लगा है जिसकी वज़े से ये हाया बूसा वूपिंग 370 horsepower निकालती है 250 Newton Toc के साथ तो इतनी मैसिफ horsepower को जहनने के लिए बैक को डिजाइन करने में भी काफी challenges आते हैं तो इस 370 horsepower रिलिस करने वाले सूपर बूसा को डिजाइन करने के लिए कितनी अग्जामपल इनकी डिजाइन हुए बाइक के यह रहे तो अग्जामपल इनकी डिजाइन हुए बाइक के यह रहे सूपर बूसा में आपको रोटो बॉक्स कावन फाइबर रिम्स मिलते हैं सिंगल सैडिट स्यू गाम, लार्जर ब्रेक डिस्क और अपग्रेडर सस्पेंशन और सबसे यूनीक चीज जो लगती है सूपर बूसा में वो है इसके exhaust का डिजाइन वो काफी यूनीक लगता है और ये क्वार्डर माइल सिर्फ 9 सेकंड के बीच में कवर कर लेती है क्योंकि इसकी acceleration ही तो savage है TTS सूपर बूसा को आप और पर बनवा सकते हो TTS Performance का कहना है कि वो स्टार्टिंग में इसकी 40 यूनीट सी परड्यूस करेंगे कस्टमर इसमें classic GSXR inspired custom paint की scheme की choice भी ले सकते हैं और दूसरी 10 alternative paint scheme भी है जो car design concept ने डिजाइन करी है इसमें आप या तो Brambo के brake caliper या फिर MC के brake upgrade करा सकते हो और Ohlins के rear shock और rear sets का भी option है तो इस super busa को buy करने का cost है 30,000 euro plus wet और उससे अलग एक stock bike का price जो आप लोगे ही और अगर हम इसे इंडिया के लिए convert करें तो लगबग होते हैं 50 लाग रुपे और आता है उपर से इसपे import duties अगर आप उसे इंडिया में मगाना चाहते हो तो लेकिन जुनूनी बंदों के लिए और जो हाया बूस और लवर्स हैं उनके लिए ये कुछ नहीं ये सच में super busa ही है और इसके अभी top speed run test failure नहीं हुए हैं लेकिन ये अराम से 350 प्लस किलमेटर पर आर की स्पीड टक जा सकती है वो हम आने वाली वीडियो में जरूर बताएंगे जैसे ही इसके certified top speed result आएंगे तो इसलिए ही autofiction को subscribe कर लीजिए कोई भी new video की notification सबसे पहले पाने के लिए और वीडियो को जरूर लाइक करें अगर आप हायाबू साल लवर हैं तो और शेयर तो करी दीजिए अपने friend circle में तो बाइक के दिवाने हैं थांक्स फो वाचिंग